Hello everyone, welcome to Aanjneya's kitchen world. आज हम बनाएंगे मसालेदार आलू कतली, स्पाइसी और पाँच मिनट में बनकर रेडी हो जाती है। घर में अगर कभी कोई सब्जी ना हो या फिर झटपट पाँच मिनट में कुछ बनाने का मन करे तब बनाइए मसालेदार आलू कतली। तो इसके लिए मैंने आलूओं को पहले छील लिया है और एक बार इन्हें पानी से धो लिया है। अब हम एक बड़ा बाउल लेंगे और उसमें आलूओं को पतला पतला काटेंगे। जैसे हम पकौड़े काटते हैं उससे थोड़ा सा मोटा काटना है। इन्हें ना ही ज़्यादा मोटा काटेंगे और ना ही ज़्यादा बारीक काटेंगे। अगर आप इन्हें ज़्यादा बारीक काटेंगे तो ये बनाते वक्त मैश हो जाएंगे, तो इसीलिए इन्हें ना ही ज़्यादा मोटा काटें और ना ही ज़्यादा बारीक काटें। तो इन्हें मीडियम ही आकार का कट करें इस तरह से। अब आप देख सकते हैं कि सारे आलू कट चुके हैं। अब हम इन्हें पानी डालकर धो लेंगे। हम इन्हें तीन से चार बार अच्छे से वॉश करेंगे जिससे कि इनका सारा स्टार्च है वो निकल जाए। मैंने सारे आलूओं को तीन से चार बार अच्छे से रगड़ कर धो लिया है और आप देख सकते हैं कि आलूओं का पानी अब कितना साफ़ हो चुका है। बिल्कुल देखिए मेरा हाथ भी दिखाई दे रहा है। इसीलिए हम इन्हें तीन से चार बार अच्छे से वॉश करना है जिससे कि इनका सारा स्टार्च निकल जाए और आलू थोड़े से टेस्टी बने। अब हम एक कढ़ाई लें और उसमें एक बड़ा चम्मच ऑयल डालें। आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। ऑयल जब गर्म हो जाए तब हम उसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा और साथ में ऐड करेंगे आधा चम्मच हींग। टेस्ट के लिए आप देखेंगे इससे हमारी सब्जी में अच्छी खुशबू आती है, इसीलिए हम हींग थोड़ी सी ज़्यादा यूज़ करते हैं। अब आलूओं को ऑयल में ऐड कर दें और सारे आलू ऐड करने के बाद उसमें डालेंगे एक चम्मच नमक। मैंने यहाँ आधे किलो आलू लिए हैं और उसमें एक चम्मच नमक डाला है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अब हम नमक को अच्छे से चारों तरफ मिक्स करेंगे और गैस फ्लेम को स्लो कर देंगे। गैस फ्लेम स्लो करने के बाद हम पाँच मिनट आलूओं को ढककर पकाएंगे। पाँच मिनट बाद ढक्कन हटाकर आप देखेंगे कि आलू बिल्कुल नीचे से तली में से स्पाइसी हो गए हैं और हल्के से वो चिपक गए हैं। जब भी आप आलूओं को पलटने का काम करें तब उसके लिए इस तरह का प्लेन स्पैचुला लें, तभी उससे पलटें। आप दूसरा स्पैचुला लेंगे तो उससे आलू की कतली टूटने का खतरा बना रहता है। तो धीरे धीरे हमें सारे आलूओं को इस तरीके से छुड़ाते हुए पलट लेना है। और आप देख रहे हैं आलू की कतली बिल्कुल कुरकुरी हो चुकी हैं और ये ऑलमोस्ट आलू हमारे बन भी चुके हैं। तो हमें ये सत्तर परसेंट पका लेने हैं और इसमें अब हम ऐड करेंगे कुछ मसाले। मसाले ऐड करने से पहले हम गैस फ्लेम को स्लो कर लेंगे, जिससे कि हमारे मसाले जले ना और मसालों का टेस्ट भी अच्छा आए। इसके लिए हम डालेंगे चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, चौथाई चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर और साथ में हम ऐड करेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी डाल सकते हैं। और चौथाई चम्मच हम चाट मसाला यूज़ करेंगे और तभी हम ऐड करेंगे आधा चम्मच चिल्ली फ्लेक्स। और हमारी सब्जी में अच्छा कलर आए इसके लिए हम ऐड करेंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। ये तीखी नहीं होती, इससे हमारे जो सब्जी का कलर है वो अच्छा आता है और सब्जी देखने में भी टेस्टी लगती है। अब हम इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस फ्लेम हमारा स्लो ही रहेगा। मसालों को अच्छे से आलूओं में मिक्स करेंगे। चारों कोनों पे मसाला हमारा लग जाए इस तरह से सॉफ्ट हाथों से ही हमें ये मिक्स करने हैं ताकि ये आलू की कतली है वो टूटे ना। सारे मसाले ऐड करने के बाद, मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच देसी घी। इससे और भी ज़्यादा टेस्ट होगा, हमारी सब्जी और भी ज़्यादा टेस्टी बनेगी। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। चारों तरफ ये मसाले और घी को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम आलूओं को फिर से दो मिनट के लिए ढककर पकाएंगे। दो मिनट बाद आप देखेंगे कि हमारी आलू की कतली है वो अच्छे से पक गई हैं और बहुत ही सॉफ्ट हो चुकी हैं। अब हम गैस फ्लेम को ऑफ करेंगे। देखिए कितनी बढ़िया बनी है और आपको इसी तरह से सॉफ्ट हाथों से ही इन्हें उलट पुलट करना है और जो हमारा स्पैचुला है उसे इसी तरह से फ्लैट लेना है। और जब भी आप आलू कतली बनाएं थोड़ा सा चौड़ा बर्तन लें, चौड़ी सी कढ़ाई लें, जिससे कि ये आसानी से इसी तरह से उलट पलट हो जाएं। अब हम ऐड करेंगे कटी हुई हरी मिर्च। आप चाहें तो इन्हें स्किप भी कर सकते हैं। और थोड़ा सा हरा धनिया कटा हुआ। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। धीरे धीरे सॉफ्ट हाथों से ही इन्हें मिक्स करना है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो, आलू कतली बनाने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और एक बार इस तरीके से आलू कतली बनाकर ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। देखिए आप देख सकते हैं कि आलू कतली कितनी टेस्टी बनी है और कलर भी बहुत अच्छा आया है और देखने में भी बहुत ही अच्छी लग रही है। तो एक बार इस तरीके से आलू कतली बनाकर ज़रूर देखें और गर्मा-गर्म एंजॉय करें।